Hello everyone. Uh, in previous video we have already discussed about the chi-square test for goodness of fit. Okay, discuss about this topic, and also we have discussed about the chi-square test of independence of attributes. और ये जो टॉपिक है इसके बेस पे हमने एक एग्जांपल भी देखा था कि ये जो डेटा जो दिया हुआ है वो ऑब्जर्व डेटा दिए हुए है, तो हमें मतलब ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी, हमें एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी है, वो कैसे करनी है वो हमने ये जो टॉपिक है उसके बेस पे ऑलरेडी एक एग्जांपल देखा था। सो, आज हम बात करेंगे ये जो टॉपिक है इनके बारे में। तो यहाँ पे है ना, हम अभी तक जो टेस्टिंग कर रहे थे हाइपोथेसिस का, उसमें जो डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो नॉर्मल आता था। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि भाई नॉर्मल ही आएगा, वो बाइनोमियल भी आ सकता है, देन पॉइजन भी आ सकता है, डिपेंड करता है, राइट। तो हम ये टॉपिक के बेस पे हम एग्जांपल देखेंगे। उसमें करेंगे क्या, हमें ऑब्जर्व डेटा दिया होगा, ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी दी होगी, उसको हम वो बोलते हैं, या तो आप एफ ओ लिखो तब भी चलेगा। एंड उसके बेस पे से हम क्या फाइंड करेंगे, एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी। तो उस यहाँ पे ई लिखा है, आपको एफ ही लिखना है तब भी चलेगा। तो वो फाइंड करके हम ये जो है काई स्क्वायर वो फाइंड करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, और उसकी जो वैल्यू है level of significance and degree of freedom use करके हम टेबल में से देखेंगे, दोनों को कंपेयर करेंगे। If calculated value is less than the tabulated value, then we can say that our hypothesis is H0, null hypothesis is accepted. Otherwise, if this condition is satisfied, then rejected, right? So वो हम देखते हैं एग्जाम्पल के जरिए। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, देखो ये वाला, ये क्या है example, fit a binomial distribution. So हमें बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन को फिट करना है, उसके लिए हमें ये देखना है पूरा। From the following table showing the survey of 800 families. So ये जो टेबल जो है वो एक सर्वे बताता है कितनी फैमिलीज का, 800 फैमिलीज। तो टोटल हमारा जो है नंबर ऑफ फैमिलीज कितनी है, 800। तो टोटल फ्रीक्वेंसी जो है वो कितनी है हमारे पास, 800 है। फैमिलीज विथ 4 चिल्ड्रन, तो हर एक फैमिली में कितने चिल्ड्रन हैं, 4 चिल्ड्रन है। And the test the goodness of fit ये है सर्वे डेटा। सो उसमें 800 फैमिली में से 32 फैमिली ऐसी है कि उसमें चार चिल्ड्रन तो है फोर, लेकिन उसमें बॉयज़ एक भी नहीं है, लेकिन गर्ल्स फोर है। 178 फैमिली ऐसे है कि एक बॉय होता है और तीन गर्ल। 290 फैमिली में दो बॉय और दो गर्ल। 238 फैमिली में three boys and one girl. And sixty four family ऐसी है कि उसके अंदर फोर जो चिल्ड्रन है वो फोर के फोर जो है वो बॉयज़ है, गर्ल्स है ही नहीं, राइट। सो ये टोटल फैमिली जो है वो कितने हैं, 800। हर एक फैमिली के अंदर चार चिल्ड्रन है। तो ये डेटा हमें दिए हुए हैं। अब हमें क्या करना है, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन को फिट करना है और टेस्ट जो है वो क्या है, गुडनेस ऑफ फिट। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि बाइनोमियल है तो बाइनोमियल में हमारे पास दो चीज़ आती है, या तो P and Q. P means success and Q means failure. तो हम P जो है उसको क्या बोलेंगे, probability of birth of boy, कि एक लड़का बर्थ हो उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है, तो वन बाई टू आएगी। समझ में आया? लड़का पैदा होगा या लड़की, दो में से एक ही होगा। तो टोटल पॉसिबिलिटी दो है, उसमें से लड़का होने की पॉसिबिलिटी वन, तो वन बाई टू प्रोबेबिलिटी आएगी। समझ आ रहा है? तो आप यहाँ पे जो है ना probability of birth of girl आप करो ना बॉय की जगह पे, तब भी चलेगा, तब भी हमारा आंसर कैसा आएगा, सेम ही आएगा। तो बॉयज़ या गर्ल दो में से कोई भी एक के ले लो कि बॉयज़ की प्रोबेबिलिटी है बर्थ होने की कितनी है, पी, और वो कितनी आएगी, वन बाई टू आएगी। सो हमारा, हमें पता है बाइनोमियल में हमने देखा था P plus Q always कितना आता है, वन। तो P की वैल्यू वन आई तो Q कितना आएगा, तो Q equal to क्या लिखेंगे, वन माइनस पी, P क्या है वन बाई टू, तो Q भी क्या आ जाएगा वन बाई टू। समझ में आ रहा है? सो P and Q दोनों की वैल्यू क्या आ गई हमारी, ये P की value one by two and Q की value one by two. So ये कहाँ पे यूज़ होगी P and Q, जो हमें बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन यूज़ करना है अभी मान लो, ओके, तो वो यूज़ करके हम क्या करेंगे, ये जो फ्रीक्वेंसी दी है ना नंबर ऑफ फैमिलीज़ की, वो फ्रीक्वेंसी ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी है, वो ऑब्जर्व किया हुआ डेटा है, एक्सपेरिमेंट किए हुए डेटा है, राइट। अब हमें क्या फाइंड करना है, एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी, राइट। तो एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी फाइंड करने के लिए हम बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का जो है वो यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे दिया है उसके अंदर फिट करना है इसीलिए। तो देखो ये जो दिया हुआ ना वो हम नहीं यूज़ करेंगे अभी, इसके बेस पे से हम नहीं फाइंड करेंगे। मैं आपको तो एक अलग तरीका बताता हूँ। देखो ये हमारी ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी है सारी, और ये जो दी हुई है कैलकुलेट की हुई है वो क्या है, एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी। तो ये जो एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी है ना उसका कैलकुलेशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, गेटिंग। अब वो कैसे करेंगे हम, चाहे एक ही एग्जांपल हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन वन बाय वन हर एक डिटेल में हम देखेंगे स्टेप। सो एक काम करो, ये अभी स्टेप है हमारा, देखो ये स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि ये कैसे आता है। अब ये स्टेप के बाद आप ये कर सकते हो क्या, ये कैसे आती है एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी, आप पता लगा सकते हो क्या? नहीं लगा सकते। गेटिंग? सो यहाँ पे जो हमने बाइनोमियल में जो यूज़ किया था, एक्चुअली ये बुक में तो है ना, ये डायरेक्ट लिख देते हैं, इसीलिए हम एग्जाम में तो डायरेक्ट नहीं लिख सकते ना। ये हमारे ऑब्जर्व है, उसके ऊपर से हमें एक्सपेक्टेड करनी है, तो अब जाके हम काई स्क्वायर टेस्ट कर सकते हैं ना। तो बाइनोमियल जो है उसके लिए जो एक्सपेक्टेड हमने फाइंड करनी है फ्रीक्वेंसी, तो हमने बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन हमें लेना है। तो किस तरह से लेंगे, हम प्रोबेबिलिटी फाइंड करेंगे किससे, probability of random variable x equal to x मानो, इक्वल टू क्या आता है उसका एन सी एक्स, ये हमने देखा था, P raise to x into Q raise to N minus x, ये फॉर्मूला देखा था हमने। ओके, सो एन जो है वो क्या आएगा यहाँ पे, एन की वैल्यू क्या आएगी, टोटल जो ऑब्जर्व है डेटा वो एक्चुअली फॉर फोर चिल्ड्रन है, तो हम यहाँ पे क्या लेंगे, एन की वैल्यू फोर ले लेंगे। Okay, so N equal to four आएगा हमारे पास, तो फोर सी एक्स लिखेंगे हम। पी क्या है वन बाई टू, तो one by two raise to x अभी रहने देते हैं। एंड क्यू भी क्या है one by two N minus x, तो फोर माइनस एक्स लिखेंगे। तो ध्यान से देखना है, ये इंपॉर्टेंट है इसीलिए। चलो ये स्टेप आ गया। अब बाद में क्या करेंगे, मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि probability of x equal to x equal to n मतलब फोर, चलो four C x, one by two x है, और देखो तो ये बेस जो है ना वो सेम है, तो ये पावर का क्या हो जाएगा, एडिशन हो जाएगा। तो पावर का एडिशन मतलब x plus four minus x ऐसा होगा, तो ये plus x minus x cancel, तो आंसर क्या आएगा, रेस टू फोर आएगा। तो हम उसको शॉर्ट में क्या लिख सकते हैं, ऐसा लिख सकते हैं one by two raise to four ऐसा लिख सकते हैं। समझ में आया? तो फाइनल हमारा ये आ गया। देखो अब यहाँ पे हमारी x की वैल्यू क्या है, देखो x की वैल्यू क्या आ सकती है, जीरो वन टू थ्री या फोर आ सकती है। समझ में आ रहा है? तो हम x की वैल्यू चेंज करते जाएंगे तो हमें उसके अकॉर्डिंग तो है जो एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी है वो मिलती जाएगी। आ, देखो सॉरी ये निकल गया पूरा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फिर से, P x equal to x equal to क्या है फोर सी एक्स टू वन One by two raise to four, ये आया था ना फाइनली। कैसा है वो पता चला आपको? अब यहाँ पे हम वैल्यू एंटर करते जाएँगे तो हमें मिलता जाएगा सब कुछ। देखो कैसे, पहले हमारे पास जो नंबर ऑफ बॉयज़ गर्ल की जो है वो zero one two three four ही है, राइट। नंबर ऑफ एक्स की वैल्यू, स्मॉल एक्स की जो वैल्यू है, जो रैंडम वेरिएबल है वो कितनी वैल्यू असाइन कर सकता है उसके लिए five, zero one two three four हो। तो zero one two three four हम एक्स की जगह पे रखेंगे, स्मॉल एक्स की जगह पे, तो क्या आएगा देखो, यहाँ पे हम एक्स की वैल्यू जीरो रखेंगे तो क्या आएगा फोर सी जीरो, तो one by two raise to four तो होगा ही। So one by two raise to four मतलब हम ऐसा भी लिख सकते हैं क्या, यहाँ पे one by two raise to four तो वन बाई सिक्सटीन लिख सकते हैं क्या? ओके, तो वो इजी रहेगा शायद। One by sixteen, one by two raise to four है ना, तो वन बाई सिक्सटीन, तो यहाँ पे जो भी इसका आंसर आएगा डिवाइड बाई सिक्सटीन करना है, समझ में आ रहा है? तो ये क्या आएगा four C zero into one by sixteen इतना आता है। और एक्चुअली यहाँ पे टोटल फ्रीक्वेंसी जो है उसको हमें मल्टीप्लाई करनी रहेगी। ये एक्चुअली मैंने जो बताया वो सेम ही है, लेकिन नंबर ऑफ जो फ्रीक्वेंसी है ना वो हमें ये प्रोबेबिलिटी हम इसके ऊपर फाइंड करते हैं ना, तो नंबर ऑफ टोटल फ्रीक्वेंसी कितनी है एट हंड्रेड, तो eight hundred into four C x into one by sixteen ये आ जाएगा। सो ये तो हमारा है ही बाइनोमियल के हिसाब से, लेकिन हमें उसकी जो टोटल फ्रीक्वेंसी है उसके साथ मल्टीप्लाई करना रहेगा, right. So eight hundred into four C zero into one by sixteen, तो कितना आता है ये फोर सी जीरो का आंसर क्या आता है वन आता है, तो एट हंड्रेड बाई सिक्सटीन कितना आता है answer fifty. Okay, so eight hundred by sixteen करोगे तो फिफ्टी आ जाएगा हमारा आंसर। बाद में क्या रखते हैं, एक्स की वैल्यू वन रखते हैं, तो four C one to one by sixteen, तो फोर सी वन का आंसर क्या आता है फोर आता है, तो ये सिक्सटीन कैंसिल हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे फोर बचेगा, तो एट हंड्रेड बाई फोर कितना आएगा टू हंड्रेड। सिमिलरली हम क्या करेंगे, एक्स इक्वल टू टू रखेंगे और ये वन बाई सिक्सटीन तो है, तो फोर सी टू क्या आएगा वो रखो, कैंसिल होता है कैंसिल करो, जो भी है वो आंसर हमारा थ्री हंड्रेड आएगा। देन फोर सी थ्री करोगे तो क्या आंसर आएगा two hundred, and four C four करेंगे या वन बाई सिक्सटीन तो आंसर आएगा फिर से फिफ्टी। तो इसी हिसाब से हम ये जो एक्सपेक्टेड जो फ्रीक्वेंसी है ना वो हम फाइंड कर सकते हैं। समझ में आया? ओके, सो ये हमारा जो है वो कैसे है वो पता चला ना सभी को। देखो तो ये जो है फ्रीक्वेंसी वो ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी है और ये जो हमारी आई वो है एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी। चलो अब हम टेस्ट के बारे में बात करते हैं। पहला काम तो ये हो गया। अब हम नल हाइपोथेसिस को हम सेट करते हैं। तो नल हाइपोथेसिस को क्या बोलते हैं, random variable has a binomial distribution. तो यहाँ पे करना है ना फीट अ बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन। तो हम बोलते हैं कि भाई जो रैंडम वेरिएबल है वो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है उसका, right, with P and Q equal to क्या है, वन बाई टू। ये तो हमने यहाँ पे लिखा ही है, ये हमने नल हाइपोथेसिस सेट किया। अब उसका अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस मतलब एच वन, तो हम क्या बोलेंगे वहाँ पे नहीं है बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, राइट। तो वो देखो नेक्स्ट पेज पे होगा ये H one equal to random variable has a no binomial distribution with P equal to Q equal to one by two. So null hypothesis में हमने क्या किया, बोला कि भाई random variable has a binomial distribution, तो उसका अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को हम डिनोटेट करते हैं एच वन से, और उसका क्या हो जाएगा, ऑपोजिट हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, has a no binomial distribution, getting actually. अब क्या करते हैं, हम स्टेटिस्टिक फाइंड करते हैं काई स्क्वायर। तो ये काई स्क्वायर इक्वल टू क्या है, देखो chi square equal to summation किसका करना है, ये ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी है माइनस एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी का square divided by expected frequency. तो पहला स्टेप जो है वो कौन सा आएगा, मैं आपको यहाँ से ही बता देता हूँ। देखो ये, सो ये ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी है हमारा थर्टी टू, तो thirty two minus expected frequency उसके साथ क्या आई फिफ्टी, उनका स्क्वायर डिवाइड बाय एक्सपेक्टेड मतलब फिफ्टी प्लस उसके बाजू में मैं नीचे लिखता हूँ प्लस दूसरी क्या है वन सेवेंटी एट, तो वन सेवेंटी एट ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी उसके कॉरस्पॉन्डिंग क्या है two hundred, two hundred square divided by two hundred. तो ऐसा हर एक के लिए हमें करना है, सभी का समेशन करना है, राइट। तो देखो यहाँ पे बताया गया है पूरा, देखो ये है, मैंने जैसा बोला बस वैसा ही है। ये सभी observe frequency minus expected frequency का square divide by expected frequency, जितने भी है फाइव डेटा है ना हमारे पास टोटल, तो फाइव के लिए हमें ये पूरा समेशन कर दिया। तो उसका आंसर कितना आता है वो देखना है, कितना आया काई स्क्वायर का आंसर, ये हमने कैलकुलेट किया observe and calculated expected frequency पे, राइट, 19.63 आया। अब क्या करेंगे, ये जो काई स्क्वायर है ना उनकी वैल्यू ही जो भी लेवल ऑफ सिग्निफिकेशन दिया है वो हम टेबल पे से फाइंड करेंगे। तो वो कैसे फाइंड करेंगे, तो देखो यहाँ पे कि, अ, लेवल ऑफ सिग्निफिकेशन क्या दिया है, कुछ दिया है नहीं दिया है। तो यहाँ पे हम क्या ले लेते हैं, level of significance five percentage, मतलब अल्फा जो है वो फाइव परसेंटेज ले लेते हैं। तो अल्फा इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो फाइव। और डिग्री ऑफ फ्रीडम आप याद रखना, बाइनोमियल है तो एन माइनस वन आएगी, पॉइजन है तो N minus two, and then normal है तो एन माइनस थ्री, ये याद रखना। तो यहाँ पे जो है वो बाइनोमियल है तो क्या आएगा, एन माइनस वन। तो एन टोटल जो कितने हैं, zero one two three four, मतलब टोटल जो है वो ऑब्जर्वेशन कितने हैं, फाइव है। तो फाइव माइनस वन मतलब क्या आएगा, डिग्री ऑफ फ्रीडम फोर आएगा, राइट। यहाँ पे एन माइनस के लिखा है, आप ऐसे याद रखो तब भी चलेगा। सो डिग्री ऑफ फ्रीडम को क्या नाम देते हैं हम, वी। तो we equal to क्या आएगा हमारा फोर। सो अल्फा की वैल्यू जीरो पॉइंट जीरो फाइव लेते हैं और डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी आएगी हमारी फोर। उसके ऊपर हम देखते हैं कितना आंसर आता है। तो वो टेबल है यहाँ पे देखो, जीरो पॉइंट जीरो फाइव ये अल्फा की वैल्यू है और डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी है, फोर है ये। तो देखो ये कितना आता है, नाइन पॉइंट फोर्टी नाइन आंसर आता है, राइट। तो ये टेबल पे से हमने फाइंड किया हुआ डेटा nine point forty nine, four eight eight मतलब फोर, ओके। तो ये काई स्क्वायर हमारा हमने कैलकुलेट किया वो और टेबल पे से लिखा वो क्या है, chi square alpha. Level of significance कितना लिया, फाइव परसेंटेज। तो देखो यहाँ पे ये दोनों को ऑब्जर्व करो कि ये है और ये है, दोनों के बीच में रिलेशन क्या है। तो ये कैलकुलेटेड किया वो ज़्यादा है तो ये ग्रेटर देन आया ये, तो उसका मतलब क्या है डिसीजन में, ये ग्रेटर देन आया ना, तो हमारा जो नल हाइपोथेसिस हमने जो एक बोला था कि random variable has a binomial distribution, तो वो क्या हो जाएगा, अभी रिजेक्ट हो जाएगा। अब ये लेस देन आता तो वो एक्सेप्ट हो जाता, राइट। सो ये ग्रेटर देन आया तो वो जो हमारा नल हाइपोथेसिस हमने जो सेट किया वो क्या हो जाएगा, डिसीजन लेना हमें रिजेक्ट होगा या एक्सेप्ट होगा। तो हमारा नल हाइपोथेसिस क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। गेटिंग पता चला। सो, बहुत इजी है एक्चुअली ये जो है ना step H zero H one statistic find करना, ये टेबल टेबल पे से फाइंड करना, डिसीजन लेना, ये इजी है। लेकिन यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्या है ये कि भाई बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन वेरिएबल का है या नहीं है वो चेक करना था, तो वो हमें उसका जरिया उसका यूज़ करके ये ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी है उस पर से हमें ये एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी वो है। ओके, आप यहाँ से कैसे फाइंड करते हैं, देखो ये लिखा हुआ है कैसे फाइंड करते हैं। सो जो नॉर्मल इक्वेशन हम जो बाइनोमियल में यूज़ करते थे वही यूज़ करके मैंने आपको बताया कि ये जो फ्रीक्वेंसी है वो कैसे आती है, राइट। सो वही इंपॉर्टेंट है, ये बुक में डायरेक्ट दे देते हैं तो हमें पता नहीं चलता है, राइट। सो ये एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करो, देन जो हमारे जो हाइपोथेसिस टेस्ट करने जो टेस्ट करने के जो स्टेप है वो फॉलो करो। सो वो तो हम करते ही आए हैं, लेकिन यहाँ पे ये जो स्टेप है वो एक एक्स्ट्रा बढ़ गया और कुछ नहीं है।
सो नेक्स्ट वीडियो में ये बाइनोमियल के बारे में देखा एंड इंडिपेंडेंस ऑफ एट्रीब्यूट के बारे में प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी देखा था। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में हम देखेंगे, राइट। उसमें कैसे एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी फाइंड करके हाइपोथेसिस का जो टेस्टिंग करना है वो।